ननन सुश्मिता सेन की लेटस लव स्टोरी पर भावी चारू असोपा का आया रियाक्शन दस साल बड़े तीन बच्चों के बाप को डेट करने पर चारू ने किया सुश का समर्थन सुश की नई लव स्टोरी से सेन परिवार में मच गया है बवाल भाई राजीर सेन को अक्ट्रेस ने कर दिया है अनफॉलो जी हां बॉलिबूड आक्ट्रेस सुश्मिता सेन का नया नवेला प्यार कई बवाल भी साथ लेकर आया है dazu ये पहली बार नहीं है जब सुश्मिता सेन को प्यार हुआ है इससे पहले भी सुश्मीता कई बार अटपटे लव रिलेशन्स में रहे चुकी है, लेकिन इस बार सुश्मीता को प्यार देश के भगोडे बिजनेसमेन और IPL के पूर्फ कमिशनर ललित मोदी से हुआ है। ललित मोदी के प्यार का एलान करने के 20 घंटे बाद सुश्मीता भी पोस्ट शेयर करके कह चुकी है कि हाँ वो प्यार में है। ना तो उन्होंने शादी की है ना सगाई लेकिन वो ललित मोदी के साथ प्यार में है और जिनको हमारा प्यार पसंद नहीं, नन ओफ यॉर बिजनेस। हाला कि बावजूद इसके सुश्मीता की ट्रॉलिंग नहीं रुक रही है। सोशल मीडिया पर ललित और सुश्मीता की इस लव स्टोरी का मजाक उड़ाते मीम्स की बाड़ा आ चुकी है। सुश्मीता लगातार ट्रेंट कर रही है। इसी बीच टीवी अक्ट्रेस चारु असोपा ने किया है सुश्मीता सेन का समर्थन। ये तो सब चाते हैं कि चारु असोपा रिष्टे में सुश्मीता सेन की भावी लगती है। हालकि सुश्मीता के भाई राजीव सेन और चारु का रिष्टा भी तूटने की कगार पर है। फिर भी चारू लगातार अपनी ननन्द सुश्मीता को सपोर्ट कर रही है। दरहसल बीते दिन जब सुश्मीता को ललित मोदी के साथ अफ़ेर की वजह से सोशल मीडिया पर लगातार ट्रॉल होना पड़ रहा था, तब चारू ने इंस्टाग्राम की स्टोरी सेक्शन में एक पोस्ट शेयर किया था, जिसमें लिखा था, आपका सम्मान तब तक है जब तक मेरे स्वाभिवान को ठेस ना पहुँचे। महीं एक इंटर्विव में भी चारू ने सुश्मीता का सपोर्ट किया है, चारू ने कहा कि उन्होंने हमेशा मेरा सपोर्ट किया है, जब भी जरूरत बड़ी वो मेरे साथ थी, वो मेरे लिए बहन से बढ़कर है, अगर दीदी खुश हैं, तो हम सब खुश हैं, किसी भी सुश्मीता सेन ने अपने भाई राजीव सेन को इंस्ट्राग्राम पर से अनफॉलो कर दिया है, सुश्मीता इंस्ट्राग्राम पर सिर्फ 14 लोगों को ही फॉलो करती है, और खास बात ये है कि इन 14 लोगों में अब राजीव सेन का नाम शामिल नहीं है, हैरानी की बात त पर रियक्ट करते हुए दिया था। राजीव ने कहा था कि मैं खुश के साथ साथ हैरान भी हूँ मैं खुश भी बोलने से पहले अपनी बहन से बात करूँगा। मुझे उसकी बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी। मेरी बहन ने अभी तक अपनी ओर से इसकी पुश्टी नहीं की है। इसलिए मैं अभी इस पर कमेंट नहीं कर सकता। माना जा रहा है कि दोनों भाई बहन के बीच फिलहाल सब कुछ ठीक नहीं है।